नमस्कार। इस चैनल पे मेरी ये पहली वीडियो है। अन्य विषयों पर यदि आपको सहायता चाहिए, आप कमेंट सेक्शन पर जरूर बताइएगा। आज की क्लास में हम कबीरदास जी के दोहे पढ़ेंगे। मेरा पहला दोहा है, mala ferat जुग गया, मिटा न मन का फेर, कर का मन का डारी के, मन का मन का फेर। पहली पंक्ति में कबीरदास जी कहते हैं, mala ferat जुग गया। कोई व्यक्ति लंबे समय तक हाथ में मोती की mala लेकर घुमाता है, मिटा न मन का फेर, इससे उसके मन का भाव नहीं बदलता और उसके मन की हलचल भी शांत नहीं होती। कर का मन का डारी के, ऐसे व्यक्ति को कबीरदास जी सलाह देते हैं, हाथ की mala का फेरना छोड़कर तथा ऐसे पखंड को छोड़कर मन का मन का फेर, अपने मन में शुद्ध विचारों को भरना चाहिए तथा सच्चे मन से सबका भला करना चाहिए। इस पूरे दोहे का भावार्थ ये है, हमें हाथ की mala का फेरना छोड़कर अच्छे कर्म करने चाहिए जिससे हमारे भगवान हमसे प्रसन्न हों। ये था हमारा पहला दोहा। आज का हमारा दूसरा दोहा है, prem न badi upje, prem न हाट bikai, राजा प्रजा जेही रुचे, सीस देह ले जाए। पहली पंक्ति में कबीरदास जी कहते हैं, prem न badi upje, prem किसी खेत में नहीं उपजता, prem न हाट bikai, हाट का यहाँ अर्थ बाजार है, prem कोई बाजार में खरीदने बेचने वाली वस्तु नहीं है। राजा प्रजा जेही रुचे, चाहे कोई वह राजा है या साधारण प्रजा है, सीस देह ले जाए, यदि वह prem पाना चाहते हैं तो वह आत्म बलिदान से ही मिलेगा। त्याग और बलिदान के बिना prem को पाया नहीं जा सकता। इस पूरे दोहे का भावार्थ ये है कि prem कोई खेत में नहीं उपजा जा सकता, prem बाजार में नहीं बिकता। prem एक गहरी भावना है जो खरीदी या बेचे जाने वाली वस्तु नहीं है। ये था हमारा कबीरदास का दूसरा दोहा। आज का हमारा तीसरा दोहा है, ऐसी बानी boliye मन का aapa khoye, अपना तन शीतल करे औरन को सुख होए। पहली पंक्ति में कबीरदास जी कहते हैं, ऐसी बानी boliye, हमें ऐसी बानी अर्थात बोलते वक्त मन का aapa khoye, यहाँ aapa का अर्थ है अहंकार, बोलते वक्त मान और अहंकार का त्याग कर कर ऐसी भाषा बोलनी चाहिए, अपना मन शीतल करे जिससे औरों के साथ साथ स्वयं को भी खुशी मिले, औरन को सुख होए, तथा मीठी वाणी से ही दिल जीते जा सकते हैं। इंसान को विनम्रता से बोलना चाहिए ताकि सुनने वाले के मन को भी अच्छा लगे और आपका मन भी प्रसन्न हो। इस पूरे दोहे का भावार्थ ये है, मीठी वाणी दूसरे लोगों को भी अच्छी लगती है अर्थात सुख पहुंचाती है, इसके साथ साथ खुद को भी बड़े आनंद का अनुभव कराती है। ये था कबीरदास जी का तीसरा दोहा। अगली वीडियो में ये क्लास कंटिन्यू करेंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।